तो हाई फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो माई चैनल I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और अगर खुश नहीं है तो I hope कि आज मेरी इस वीडियो को देखकर आपके फेस पेक प्यारी से स्माइल आजे और आप खुश हो जाए तो हम सब की अलग-अलग food choices होती है राइट बट एक बहुत ही common सी और बहुत favorite choice होती है हम सब की जो कि बच्चों से लेकि old age की लोगों तक सब को पसंद होता है I hope आपने guess कर लिया होगा and आपने मेरा title भी पढ़ लिया होगा तो मैं बात कर रहे हूँ रसमलाई की जोकि मेरी Favourite Swig Dish है and मैंने बहुत बार रसमलाई काई है बहुत तरहा की खाई है and बहुत जगों पे खाई है लेकिन यार कभी अपने हाथ से बना की नी खाया है तो चलो आज अपने हाथ से बना के खाते हैं आपके साथ शेयर करते हैं तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूला and और अजो शेयर करना मत भूला so now let's quickly move on to the recipe तो रस्कला बनानी के लिए मुझे चाहिए छेना तो मैंने चैना अल्रेडी प्रिपेर कर लिया है उसके लिए आपको चाहिए 1 लिटर अफ काव मिल्क and उसे after a boil उसमें आड़ करना है 2 टिब स्पून ओफ विनेगर थोड़ा थोड़ा करके and जब चैना पूरी तर किसी सेपरेट हो जाए तब उसे strain कर लेना है या तो strainer में या फिर cotton cloth में and strain करने के बाद उसे plain water से थोड़ा सा wash करना है ताकि जो विनेगर की करवाहट है वो चैने से निकल जाए and आपका चैना बिल्कुल ready है रस्मलाई बनाने के लिए तो मैंने इस process को skip कर दिया है ताकि या वीडियो जादавно प्लत हो भाद कर लिए तो उसे चैने को अच्छे सी मतना है अपने हाथों की मदद से और अपनी हतेली से उसे मतना है उसकी से रस्मलाई की दाने होते है उसे बिल्कुल मिटा देना है जिसके वजह से उसका सा ज capac este класс है बिल्कुल स्मूध हो जाए एंदेन उसके बॉल्स बना लेने हैं या तो आप रसकुला बना सकते हो या फिर रसमलाई का शेप दे सकते हो वो या जो एंदेन जब हम रस्मलाई के बॉस बना रही होंगी उसे पहली हमें बनाना है शुकर सिरब जिसमें हमारी रस्मलाई जो है अच्छे से कुक होगी करीब 15-20 मिनट के लिए तो उसके लिए लेना है लेस दैन वन कप ऑफ शुगर एंड टू कप सफ वोडर एंड आप अपने रिक्वार्मेंट के हिसाब से भी ले सकते हैं बस इस बात का ध्यान रखें कि शुगर सिरब बिल्कुल पतला होना चाहिए ब चीनी अच्छे से गुल जाए दिन आपका शुगर सिरब रेडी है इस बात का ध्यान रखें तो जब हमारा शुगर सिरब प्रिपेर हो जाए दिन हमें उसमें कुक करने है अपने रसमलाई के बॉल्स को उसके लिए सबसे ज़रूरी बात जब शुगर सिरब बिल्कुल करीब 15-20 मिन तक उसे कुक करना है थोड़ी दिर के बात वाखुद बखुद ओपर की तरफ आ जाएगा जो रसमलाई की बॉल्स हैं आप समझ जो कि रसमलाई की बॉल्स बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुके हैं उसे अराम से बाहर निकालो एं उसके उपर देन थोड़ी स साइब में रख तो जब तक शुकर सिरप में रसमलाई की बॉल्स है वो को खो रहे होंगे तब तक हमें प्रिपेर कर लेना है रसमलाई का मिल्क जो कि बहुत इंपोर्टन है तो उसके लिए मैंने लिया है हाफ लिटर ऑफ काव मिल्क और उसे थोड़ा से रिड्यूस कर ल यहान ऊननल एक और अज़ल ऊख की कहते है殊 आचल के लिए खोड़ देख लख था था कि अच्छा सा कलरश आजए है तो आपके जो कल मिल्क से रसमलाई की रख यहत भो घंड़ तक बहुत जरूरी बात कि जो जाब रसमलाई का मिल्क वह बहुत पतला ऊक्टल कब दूरी म बिल्कुल भी उसे ठिक रबडी ना बनाएं वह बिल्कुल पतला होना चाहिए सो बहुत जादधा रिड्यूस नहीं करना है बहुत जादा थिक नहीं करना है इस पातका जियान रखें जब राश्मलाई का मिल्क अच्छे से थंडा हो जाए दिन उसमें एट कर देंगे रास् एंदेन उसे सर्फ करेंगे साथ में ड्राइ फूट के साथ आप गानिश कर लो और मैंने उसमें एड किया है केसर के दागे भी रचे से डेकोरेट कर लिया है सो रसमला एबिलकुल रेडी है और इट वस यम रच्छ में व स्याम वा सो चाहर वा किया है तुट साथ गूझ थरसमला एबिलकुल रडी है और इत वह हूं प्लीज मेरे वीडियो को शेर करें शब्स्राइब करें लाइक करें विए और जिआ फूट करें अलगें पूट झाल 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 झाल